कई बार हम जीवन में सही दिशा खोजने के लिए गुरु से मार्गदर्शन प्राप्त करते हैं। जीवन में सही मार्ग का चुनाव ही हमारे सुख और शांति की चाबी है। गुरु या संत हमें अपने सत्संग व प्रवचनों के जरिए जीवन जीने का व परमात्मा की प्राप्ति का मार्ग दिखाते हैं, लेकिन गुरु का सत्संग सुनने के बाद भी सभी लोग सुख शांति की राह परमार्थ पर नहीं चल पाते हैं और न ही परमात्मा के दर्शन कर इस चौरासी लाख के चक्कर से छूट पाते हैं। ऐसा क्यों होता है? कहा जाता है कि सदगुरु तो खुद ईश्वर का मानव रूपी अवतार है, फिर भी उनका सत्संग सुनने वाले सभी का उद्धार क्यों नहीं होता? समझेंगे एक शिष्य द्वारा पूछे गए एक प्रश्न के बाबा जी द्वारा दिए गए उत्तर से। एक दिन बाबा जी से एक शिष्य ने पूछा, बाबा जी, क्या आपके सत्संग सुनने वाले सभी लोगों का कल्याण होता है? क्या उनके दुख दूर होते हैं? बाबा जी ने उत्तर दिया, कुछ का होता है और कुछ का नहीं होता। शिष्य ने फिर प्रश्न किया, तो आपके उपदेशों को सुनने के बाद भी सभी लोगों को शांति क्यों नहीं मिल पाती? बाबा जी ने मुस्कुराते हुए एक प्रश्न पूछा, अगर कोई व्यक्ति तुमसे किसी जगह का रास्ता पूछे और तुम उसे सही रास्ता बता दो, फिर भी वह भटक जाए तो तुम क्या करोगे? शिष्य ने उत्तर दिया, मेरा काम सिर्फ उसे रास्ता बताना है, अगर वह फिर भी भटकता है तो मैं क्या कर सकता हूँ? बाबा जी ने गंभीरता से कहा, ठीक वैसे ही मेरा काम भी केवल लोगों को सही मार्ग दिखाना है। मैं उन्हें सही गलत का भेद बता सकता हूँ, लेकिन उन बातों को जीवन में अपनाना या नहीं अपनाना, यह उनके खुद के हाथ में होता है। जो लोग इन बातों को अपने जीवन में उतार लेते हैं, उनका कल्याण हो जाता है और उनके जीवन में सुख शांति आती है। जो नहीं अपनाते, वे दुख और भटकाव से घिरे रहते हैं। बाबा जी ने आगे समझाया, सत्संग केवल रास्ता दिखाते हैं, उस रास्ते पर चलना या न चलना, यह निर्णय हमें स्वयं लेना होता है। यह जीवन की एक महत्वपूर्ण सीख है कि हमारे पास सही मार्गदर्शन उपलब्ध होता है, परंतु सफलता और शांति तभी मिलती है जब हम खुद उस मार्ग पर चलने का साहस और संकल्प करें। बाबा जी ने अंत में कहा, जीवन में कल्याण और परमात्मा की प्राप्ति तभी संभव है जब हम गुरु की बातों को सिर्फ सुने नहीं, बल्कि अपने जीवन में उतारें। क्योंकि मार्गदर्शन से रास्ता मिल जाता है, पर मंजिल तक पहुंचने के लिए कदम हमें खुद ही बढ़ाने होंगे। बाबा जी के उत्तर से हमें यह सीखने को मिलता है कि गुरु के शब्द अमूल्य होते हैं, परंतु उनका सच्चा लाभ तभी मिलता है जब हम अपने कर्मों और जीवन में उन्हें ढालते हैं। आज की यह वीडियो आपको कैसी लगी, अपनी प्रतिक्रिया हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे कम से कम दस लोगों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। एक बार फिर लौटेंगे एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए राधा स्वामी जी।